हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शकगणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। मेरे प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को एक बार फिर प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो चर्चा है ये आपके मंथली राशिफल को लेकर के है, यानी कि मासिक राशिफल, जो कि फरवरी 2024 का है। अब साथियों, क्योंकि राशिफल की जब बात चली रही है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि ग्रहों की बात ना हो। हम हमेशा जब भी राशिफल की बात होती है तो ग्रहों की बात जरूर करते हैं। वो इसलिए करते हैं कि ग्रहों का ही तो खेल है। अगर हम इस या जो भी अगर ग्रहों की खेल को समझने लगे तो ये मान के चलिए कि हमारे जीवन से जो परेशानियां हैं वो बहुत कम हो जाएंगी, क्योंकि जब तक हमको ये पता ही नहीं लगेगा कि कौन सा ग्रह हमें अशुभ परिणाम दे रहा है तो हम उसका कैसे उपाय कर पाएंगे, कैसे उसको सही कर पाएंगे उस ग्रह को। तो ये तो बहुत जानना आवश्यक है साथियों कि हमारे, तो इसीलिए हम हमेशा जब भी राशिफल की चर्चा आपके साथ करते हैं तो आपको ग्रहों की जो गोचर में स्थिति उस समय की होती है उससे जरूर अवगत कराते हैं, ताकि आपको भी इस बात की जानकारी बनी रहे। तो साथियों, हमने ठीक अपने पीछे जो चार्ट आप देख पा रहे हैं, ये आप मीन लगन राशि के जातकों का चार्ट है, क्योंकि आज की जो चर्चा है ये ये मीन लगन राशि के जातकों को ही लेकर के है। उन्हीं के विषय में बताएंगे कि फरवरी 2024 आपके लिए किस प्रकार के रिजल्ट्स लेकर के आ रहा है। तो साथियों, अब ये जो चार्ट आप देख पा रहे हैं मीन लगन राशि के जातकों के लिए, ये हमने आपकी सुविधा के लिए किया है ऐसा, ताकि आप भी इस चार्ट को देख करके समझ सकें, जान सकें कि आखिरकार ग्रहों की स्थिति फरवरी 2024 में कैसी है, कौन सा ग्रह किस राशि में बैठा है, किस भाव में बैठा है, किस ग्रह के साथ युति बना करके बैठा है, संबंध बना के बैठा है या फिर अकेला बैठा है। ये सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल सकती है बहुत आसानी से देख करके। लेकिन क्या है कि इन्हीं में से कुछ ऐसे भी ग्रह हैं कि जो अपना इस फरवरी 2024 में राशि का परिवर्तन करेंगे। अब क्योंकि राशि परिवर्तन करेंगे तो ये सारी जानकारी हम आपको बहुत ही संक्षेप में दिए देते हैं। सा-, साथियों, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि देखिए, ये जो राहु हैं, जहाँ पर 12 नंबर लिखा हुआ है वहाँ पर बैठे हैं, ये लगन भाव है और ये गुरु बृहस्पति की राशि है, मीन राशि, और राहु की सम राशि है। तो राहु अपनी सम राशि में लगन भाव में बने हुए हैं और बने रहेंगे इसी प्रकार पूरे महीने। अब आगे बात कर लेते हैं गुरु बृहस्पति की। बृहस्पति सेकंड हाउस द्वितीय भाव में अपनी मित्र राशि मेष में है, मंगल के घर में है, मार्गी और उदयावस्था में। ये भी बिल्कुल ऐसे ही बने रहेंगे पूरे महीने, कोई ये राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, इनकी स्थिति में कोई बदलाव नहीं आएगा। आगे बात करेंगे केतु की। केतु भी जो है अपनी सम राशि कन्या में सेवेंथ हाउस में सप्तम भाव में इसी प्रकार पूरे महीने बने रहेंगे। आगे बात करेंगे शुक्र की। देखिए, शुक्र जो है मार्गी और उदयावस्था में है, अच्छी पोजीशन में है और अपनी सम राशि धनु में है, दशम भाव में है आपके टेंथ हाउस में चार्ट में।
और ये दशम भाव कहाँ है? जहाँ नौ नंबर लिखा हुआ है, जहाँ शुक्र बैठे देख रहे हैं आप। और ये गुरु बृहस्पति की राशि है, तो गुरु बृहस्पति के घर में शुक्रदेव बैठे हुए हैं। लेकिन ये क्या करेंगे? बारह तारीख को अपना राशि परिवर्तन करेंगे, यहाँ से निकलेंगे दशम भाव से और कहाँ जाएंगे? एकादश भाव इलेवेंथ हाउस में, जहाँ पर आप सूर्य बुध और मंगल बैठे हुए देख रहे हैं। ये उसी भाव में जाएंगे बारह तारीख को, मार्गी और उदय अवस्था में, बहुत अच्छी पोजीशन में है। और यहाँ से तो ये तो इनकी सम राशि है, लेकिन ये अपनी मित्र के घर में जाएंगे मकर राशि में, क्योंकि जहाँ पर दस नंबर लिखा है, क्योंकि दस नंबर की जो राशि है वो मकर राशि होती है। मकर राशि के लॉर्ड शनिदेव हैं, शनिदेव शुक्र के मित्र हैं। तो शुक्र अपनी मित्र राशि मकर में प्रवेश करेंगे बारह तारीख को मार्गी और उदयावस्था में, और महीने के अंत तक फिर वहाँ पर बने रहेंगे। लेकिन बारह तारीख से बीस फरवरी तक उनका जो संबंध है वो अपने मित्र ग्रह बुध के साथ रहेगा वहाँ पर, और बारह तारीख से एक दिन के लिए तेरह तारीख तक अपने शत्रु ग्रह सूर्य के साथ भी संबंध रहेगा, और बारह तारीख से लेकर माह के अंत तक उनका संबंध अपने समग्रह मंगल के साथ बनेगा। आगे बात करेंगे सूर्यदेव की। सूर्यदेव अपनी शत्रु राशि मकर में बैठे ही हैं इलेवेंथ हाउस में बुध और मंगल के साथ, लेकिन ये भी अपना राशि परिवर्तन करके तेरह फरवरी को यहाँ से निकल करके अपनी शत्रु राशि कुंभ में करेंगे प्रवेश, जहाँ पर पहले से ही शनिदेव विराजमान है अपनी स्वयं की राशि कुंभ में द्वादश भाव में। जब ये वहां पर जाएंगे तो ये फिर महीने के अंत तक वहीं बने रहेंगे, शनिदेव के साथ अपने शत्रु ग्रह के साथ संबंध बनाएंगे। आगे बात करेंगे आपसे बुध की। बुध भी जो है बीस तारीख को अपना राशि परिवर्तन करके अपनी समराशि मकर से निकल करके समराशि कुंभ में प्रवेश करेंगे और वहां पर इनका संबंध सूर्य और शनि के साथ बनेगा। मित्र ग्रह सूर्य हैं इनके और समग्रह शनि। इसके बाद बात कर लेते हैं मंगल की। देखिए मंगल को भी आप वहां पर बैठा हुआ देख रहे हैं इलेवेंथ हाउस में, जहां पर मकर राशि है, दस नंबर लिखा हुआ है सूर्य और बुध के साथ। तो ये शुरू से ही यहाँ पर नहीं है, ये यहाँ पर पहुंचेंगे साथियों पाँच फरवरी को। कहाँ से पहुंचेंगे? अपनी मित्र राशि धनु से निकल करके राशि परिवर्तन करेंगे पाँच फरवरी को, और ये शुक्र का साथ छोड़ेंगे, दशम भाव से निकल करके एकादश भाव इलेवेंथ हाउस में प्रवेश करेंगे अपनी उच्च राशि मकर में। ये इनकी उच्च राशि कहलाती है। और यहाँ पर इनका संबंध बनेगा अपने मित्र ग्रह सूर्य के साथ और अपने जो शत्रु ग्रह बुध हैं उनके साथ। सूर्य के साथ इनका संबंध रहेगा तेरह फरवरी तक पाँच फरवरी से, और पाँच फरवरी से बीस फरवरी तक इनका संबंध रहेगा अपने शत्रु ग्रह बुध के साथ इस राशि में। और बारह फरवरी से इनका संबंध रहेगा, जैसा मैं बता चुका हूं, शुक्र के साथ माह के अंत तक। अब शनि पर आते हैं। शनि ग्रह जो है अपनी स्वयं की राशि कुंभ में द्वादश भाव में विराजमान है, बहुत अच्छी पोजीशन में, मजबूत पोजीशन में है, और मीन राशि के ऊपर शनि की साढ़े साती का प्रभाव भी बना हुआ है, ये भी बताना चाहेंगे। तो साथियों शनि जो है अभी तो बहुत अच्छी पोजीशन में है, लेकिन सूर्यदेव क्योंकि यहाँ मैंने बताया है कि आ रहे हैं तेरह फरवरी को, तो ये बारह फरवरी को अस्त हो जाएंगे। जब भी कोई ग्रह सूर्य के नज़दीक आता है तो वो अस्त हो जाता है। तो शनि भी बारह फरवरी को अस्त हो रहे हैं सत्रह मार्च तक के लिए।
तो जब ये अस्त हो जाएंगे तो इनकी पोजीशन काफ़ी वीक हो जाएगी यहाँ पर। और बुध पहले से ही अस्त होंगे, बुध भी अस्त अवस्था में ही 20 तारीख को यहाँ पर आएंगे शनि के पास राशि परिवर्तन करते हुए, जैसा मैं बता चुका हूँ। तो साथियों, ये जो स्थिति है ग्रहों की फरवरी 2024 में ऐसे रहने वाली है। इसी आधार पर आपको अच्छे बुरे परिणामों की प्राप्ति होने जा रही है फरवरी 2024 में अलग अलग क्षेत्रों में। तो अब बात करेंगे सबसे पहले आपके करियर की। करियर कैसा रहेगा इन ग्रहों की स्थिति के आधार पर आप मीन राशि के जातकों का। तो साथियों, परेशानी वाली कोई बात दिखाई नहीं देती है। आपका जो करियर है, आपका जो प्रोफेशन है, सामान्य से और थोड़ा ऊपर रहेगा और शुरू से ही लेकर के और आखिर तक जो भी समस्या, हाल तो समस्या आएंगी नहीं कोई ज़्यादा विशेष, लेकिन अगर कोई समस्या आपके करियर में आती भी है तो मान के चलिए कि वो आपको बहुत ज़्यादा परेशान नहीं कर पाएंगी। दिमागी तौर पर टेंशन बेशक दे दें, लेकिन कोई आपको नुकसान पहुंचा करके वो जाएं, ऐसा दूर दूर तक भी कोई संभावना नहीं है। तो आपका हम यही कहेंगे कि सामान्य से और कुछ ऊपर आपकी स्थिति रहने वाली है अपने कार्य क्षेत्र में, और कार्य आपका सुचारू रूप से एक तरीके से चलता रहेगा। जो मैंने कहा कि जो समस्या आएंगी वो भी बस आएंगी और जाएंगी, बस आपको ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है मानसिक तौर पे कि भाई ये ऐसा हो गया अब क्या होगा। जो भी हो गया है वो अपने आप ही सही होगा। कोई ना कोई हालात, सर्कमस्टांसेस ऐसे बन जाएंगे कि वो चीज़ें अपने आप ही सही होती चली जाएंगी। ऐसे कुछ हालात रहने वाले हैं। और इनकम की अगर बात करें तो इनकम भी आपको अच्छी मात्रा में होगी और उसको लेकर के भी कोई समस्या नहीं रहेगी। कारोबार की स्थिति मैं आपको बता चुका हूँ, आपके चाहे व्यापार करते हैं चाहे आप रोजगार में हैं, जैसे हालात रहेंगे वो मैंने आपको उसके विषय में जानकारी दे दी है। इनकम की भी मैंने आपको बता दिया है, इनकम अच्छी रहेगी। और साथियों एक बात और भी बताएंगे, इनकम के साथ साथ सेविंग बहुत अच्छी करेंगे आप इस महीने, बहुत अच्छी सेविंग। पैसा भी बहुत अच्छी जगह इन्वेस्ट करना चाहेंगे तो वहाँ कर पाएंगे, उसके अच्छे आने वाले समय में रिटर्न मिलेंगे आपको। मतलब पैसे को लेकर के कोई मुझे टेंशन नज़र नहीं आ रही। हाँ, बस एक बात ज़रूर है कि जो सुख सुविधाएं हैं उनका लाभ पूरी तरह आप लेने में थोड़ा सा असमर्थ रह सकते हैं, तो उसका ज़रा थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और आपको जो है, जो शत्रु या विरोधी पक्ष की तरफ से भी कुछ थोड़ी सी अशांति की संभावना जो बन रही है माह के आरंभ से लेके और माह के मध्य तक, ये माह के मध्य से अपने आप ही दूर होंगी, यानी कि विरोधी अपने आप ही शांत होते चले जाएंगे माह के मध्य से। और आपका कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मसला है, कोई मैटर चल रहा है कोर्ट में कचहरी में, तो वो भी आपको उसमें भी काफ़ी राहत मिलेगी माह मध्य के उपरांत। साथियों, आपसे आगे बात करना चाहेंगे कि प्रेम संबंधों को लेकर के कैसा रहेगा। प्रेम संबंधों की जहां तक बात है तो देखिए, प्रेम संबंधों को लेकर के मैं इतनी बात आपसे कहना चाहूँगा कि 20 तारीख से लेकर के और महीने के अंत तक का जो समय है, इसमें कुछ अच्छी प्रोग्रेस आपके संबंधों को लेकर के हो पाएगी। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि शादी विवाह को जैसी कोई बात, तो उसका तो कोई योग मुझे नज़र नहीं आ रहा है इस फिलहाल। लेकिन हाँ, किसी शादी विवाह से कम भी नहीं होगा 20 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच का जो समय है उसमें। बाकी चाहे महीना पूरा सामान्य से मध्यम निकल जाए आपके रिलेशनशिप को लेके, आपके अफेयर को लेके, लव अफेयर को लेके, लेकिन 20 तारीख से 28 तारीख का जो समय होगा इसमें आप कुछ अच्छा एंजॉय कर पाएंगे अपने साथी के साथ। वैवाहिक संबंधों की बात करते हैं कि वैवाहिक संबंध कैसे रहेंगे। साथियों, मैं आपसे बताना चाहता हूं कि देखिए, वैवाहिक संबंधों को लेकर के तो थोड़ी बहुत समस्या है, वो चलती रहेंगी, यानी कि वैवाहिक सुखों में कमी तो है, वो तो नज़र आती है और वो अभी बनी रहेगी। उसमें अभी मैं ये नहीं कह सकता कि एकदम बहुत अच्छी पोजीशन हो जाएगी, अभी इसमें थोड़ा बेटर होने में या संबंधों को सुधरने में थोड़ा समय लगेगा अभी। तो कोशिश आप भी इतनी अपनी तरफ से रखिएगा कि कोई ऐसा कोई मौका ना आने दें कि ताकि आपको ये महसूस हो कि मेरी वजह से भी ऐसा हुआ, मेरी को ऐसा नहीं कहना चाहिए था, मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, तो मेरे कारण भी ऐसा कुछ हो गया। बाकी जहाँ तक आपका जो पार्टनर है, लाइफ पार्टनर है, उसकी ओर से बीच-बीच में काफ़ी कुछ चीज़ें जो हैं वो संभालने की कोशिश की जाएगी। तो अगर उनकी तरफ से भी कुछ कोशिश होती है तो आप भी अपनी तरफ से कर सकते हैं और करनी चाहिए। और देखिए, आपको एक बात और कहते हैं, राहु बैठे हुए हैं आपके लगन भाव में, तो आप अपने कहीं पर भी, चाहे समाज में हो, चाहे घर गृहस्थी में हो या अपने कार्य क्षेत्र में, कोई भी शॉर्टकट रूट या इलीगल रास्ता एडॉप्ट बिल्कुल ना करें। कोई भी इलीगल मेथड आप अपनी उसमें ना लाएं। अगर आप ऐसा करने की कोशिश करेंगे या सोचेंगे तो आप परेशानी में आ सकते हैं। इसलिए हम ये बात कह रहे हैं कि आप कोई भी शॉर्टकट एडॉप्ट ना करें, कोई भी रास्ता कि भाई कोई रिजल्ट अचीव करना है या कुछ ऐसा कोई काम करना है, चलो ऐसा नहीं ऐसे कर लेते हैं, इलीगल वे में कर लेते हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं करना है, वरना आप परेशानी में आ सकते हैं। इसका ध्यान रखिएगा। दूसरी बात है कि भाई पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे, तो पारिवारिक संबंध आपके अच्छे रहेंगे, परिजनों के साथ अच्छे संबंध बने रहेंगे, परिवार को लेकर के किसी प्रकार की कोई समस्या हमें नहीं लगती और आपके जो बड़े घर के बुजुर्ग हैं उनका भी आपको पूरा सहयोग, प्यार बराबर प्राप्त होता रहेगा।
आगे बात करेंगे आपसे छात्रों को लेकर के कि आपकी स्टडी कैसी रहेगी। प्रिय साथियों, मैं आपसे कहना चाहूँगा कि मिले जुले परिणामों की प्राप्ति के आसार लग रहे हैं आपकी एजुकेशन को लेके, कि आप मिले जुले परिणामों की प्राप्ति कर पाएंगे। जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं कहीं कुछ बेटर रिजल्ट्स मिल पाएंगे, कहीं कुछ थोड़ा सा उनमें कमी रहेगी। तो उनको लेकर के आप घबराएं ना, क्योंकि जल्दी ही चीज़ों में सुधार भी आपको देखने को मिलेगा। तो इन कारण से आपको थोड़ा तनाव भी दिमाग में रह सकता है, लेकिन तनाव लेने की ज़रूरत है नहीं, परेशान होने की भी आवश्यकता नहीं है। बस अपने काम में लगे रहिए, चीज़ें सही अपने आप धीरे धीरे हो जाएंगी। जैसे जैसे ग्रहों की स्थिति बदलेगी आपकी चीज़ें फेवर में आएंगी। तो लेकिन फरवरी की बात हो रही है यहाँ पर, फरवरी में मिले जुले परिणामों की प्राप्ति आपको हो पाएगी छात्रों को। जहाँ तक संतान का प्रश्न है तो देखिए, संतान को भी जितनी मेहनत करेंगे उस मात्रा में उतने परिणाम जो है उनको प्राप्त नहीं हो पाएंगे या कम होंगे, विशेष रूप से माह के मध्य से आगे, मध्य के उपरांत। माह के मध्य तक तो फिर भी कुछ ठीक प्राप्त मतलब रिजल्ट्स आपको मिल जाएंगे, अचीव कर लेंगे आप, लेकिन माह के मध्य से माह के अंत तक का जो ड्यूरेशन है इसमें थोड़ा सा समस्याएं अधिक रहेंगी आपके लिए। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि समस्याएं ही रहेंगी, समस्याओं जहां होंगी वहां समाधान भी मिलेगा आपको। तो बहुत ज़्यादा आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, परेशान होने की कि भाई ऐसी बात है, समस्या है तो समाधान है, बस ऐसा ही आपके जीवन में है। फरवरी 2024 में बात करेंगे अब आपके स्वास्थ्य को लेके। प्रिय साथियों, 1 फरवरी से लेके और 12 फरवरी तक जो है इसमें तो आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर के बहुत सजग रहना है, सावधान रहना है, सचेत रहना है। आपको स्वास्थ्य से संबंधित कुछ ना कुछ परेशानियां अवश्य खड़ी हो सकती हैं। लेकिन 13 फरवरी से लेके महीने के अंत का जो समय है इसमें आपका जो स्वास्थ्य है वो काफ़ी नॉर्मल रहेगा, सही रहेगा और उसमें सुधार भी आपको दिखाई देगा। तो ये थी स्थिति प्रिय साथियों आपके मीन लगन राशि के जातकों के चार्ट को लेकर के। अब हम आपको वो उपाय देने जा रहे हैं कि जिन उपायों को करने से आपको फरवरी 2024 में लाभ की प्राप्ति भी हो सके। तो सबसे पहला उपाय आपको क्या करना है? सबसे पहला उपाय आपको करना है कि अर्गला स्तोत्र का पाठ आप जरूर करें नित्य प्रतिदिन। 5 मिनट का भी टाइम नहीं लगेगा। अर्गला स्तोत्र का पाठ करें और अर्गला स्तोत्र के साथ साथ हनुमान जी का, छात्रों को भी कह रहे हैं, हनुमान जी का भी भक्ति करें, पूजा करें। हनुमान चालीसा का पाठ नियमित रूप से करेंगे तो अच्छा रहेगा और सूर्यदेव को भी जल अवश्य दें। अब क्योंकि शनि की साढ़े साती है तो शनि की साढ़े साती के भी उपाय बराबर करते रहिए, जैसा कि हम हमेशा बताया करते हैं, उसमें कुछ नया नहीं है। जो भी हम बताते हैं, अगर आप हमारा प्रोग्राम रेगुलरली सुनते ही हैं तो शनि के भी उपाय प्रत्येक शनिवार शनि मंदिर में जाके करें। जो महिलाएं हैं वो शनिवार के दिन संध्या समय दिन छिपने के बाद आफ्टर सनसेट पीपल के वृक्ष के नीचे जाके सरसों के तेल का दीपक जलाएं, सात परिक्रमा करें और ये आप उपाय जरूर करें।
अगर आप इन उपायों को करेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा। तो प्रिय साथियों, ये था आप मीन लगन राशि के जातकों का मंथली राशिफल फरवरी 2024 का। पसंद आया है अगर आपको तो लाइक कर दीजिए वीडियो, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में अगर आप वीडियो शेयर करेंगे तो लोग दूसरे भी इसका लाभ ले पाएंगे। और यदि आप चाहते हैं आने वाले दिनों में जो भी वीडियोज़ हमारे एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनते हैं वे नोटिफिकेशंस के साथ समय रहते हुए सीधे आप तक पहुँचें, तो उसके लिए बेल आइकन भी ज़रूर पुश कर दीजिए। तो प्रिय साथियों, अब इसी के साथ हम अपने इस कार्यक्रम का यहाँ पर समापन करना चाहेंगे, अपनी वाणी को भी विराम देना चाहेंगे और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेना चाहेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।